आज हम बना रहे गोभी कोफ्ते की इतनी टेस्टी और चटपटी स्वादिष्ट सब्जी, वो भी बिल्कुल आसान रेसिपी के साथ। यकीनन आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो Krishna ki Rasoi को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने 500 ग्राम ये फूल गोभी ली है। इसको बड़े साइज़ से इस तरह से काट लिया है। गोभी में अक्सर गंदगी होती है, कीड़े होते हैं, तो काट लेना बहुत ही ज़रूरी है। इसे अच्छे से साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। बड़े साइज़ के काट के और गर्म पानी में मैंने दो से तीन मिनट तक गोभी को रखा ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। और दो से तीन मिनट बाद पानी से निकाल के और पानी को अच्छे से हमें साफ़ कर लेना है। ध्यान रहे गोभी में पानी बिल्कुल भी नहीं रहे। और अब पानी सुखाने के बाद में गोभी को हमें कद्दूकस कर लेना है। ग्रेटर के जो बिल्कुल बारीक वाला साइड है उससे या मीडियम मीडियम वाले साइड से आपको गोभी को अच्छे से पूरी गोभी को कर लेना है कद्दूकस। ध्यान रहे उससे पहले गोभी को आप गर्म पानी में दो से तीन मिनट ज़रूर रखें ताकि इसकी सारी गंदगी निकल जाए। तो देखिए मैंने सारी गोभी को कर लिया है कद्दूकस। अब कद्दूकस की हुई गोभी को हम निकाल लेते हैं दूसरे बड़े बाउल में। देखिए इसी तरह से मैंने बिल्कुल अच्छे से इसे बारीक कद्दूकस करके और बड़े बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें इसमें हम ऐड करते हैं बाइंडिंग के लिए दो चम्मच बेसन। ज़्यादा बेसन यूज़ नहीं करना, केवल दो चम्मच बेसन ही इसमें यूज करना है। एक चम्मच साबुत जीरा, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हींग और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हींग और बारीक कटा हुआ हरा धनिया और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन सब चीज़ों को हमें गोभी में ऐड करके और इसे अच्छे से मिक्स करना है। ध्यान रहे पानी हमें बिल्कुल भी इसमें यूज नहीं करना है क्योंकि गोभी में ऑलरेडी पानी छोड़ती है गोभी, तो उसी में हमें इसे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। अगर आप इस तरह से gobhi kofta बनाएंगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। ऑयल में डालते टाइम ना तो ये को कोफ्ते खुलेंगे और ग्रेवी भी इनके अंदर तक अच्छे से चली जाएगी। बिल्कुल परफेक्ट कोफ्ते बनेंगे। तो इसी तरह आप कोफ्ते बनाएं बिना पानी के। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके और इनकी छोटी-छोटी हमें बॉल्स बना लेनी है। देखिए इसी तरह से मैं सारी गोभी की छोटी-छोटी बॉल्स बना लेती हूँ। अगर आप इस तरह से गोभी कोफ्ते बनाएंगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। बड़े तो क्या बच्चे भी बहुत शौक से खाएंगे। दो किलो गोभी भी कम पड़ जाएगी, इतनी टेस्टी ये gobhi kofta curry बनके तैयार होगी। देखिए इसी तरह से मैंने सारी बॉल्स को बना लिया है और दूसरी तरफ गैस पे रख दिया है मैंने ऑयल गर्म होने के लिए।
देखिए इसी तरह से ना तो ज़्यादा बड़ी बॉल्स बनाई है और ना ही छोटी, मीडियम साइज़ की बॉल्स बना के तैयार कर ली है। ऑयल गर्म होने के बाद इन सारी बॉल्स को हमें मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। ध्यान रहे हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है। अगर आप हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो कोफ्ते बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इसीलिए मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो अंदर तक अच्छे से पक जाएंगे, धीरे-धीरे पकेंगे। देखिए इसी तरह ऑयल में डालते और उन्हें उलटते पलटते हुए अच्छे से तीन चार मिनट तक हमें फ्राई कर लेना है। तब तक फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी के बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखिए इसी तरह से धीरे धीरे ये गोभी के कोफ्ते पकेंगे तो अंदर तक बिल्कुल पक जाएंगे और बाहर से जलेंगे भी नहीं। देखिए इसी तरह से उलट पलट के मैंने सारे कोफ्ते को फ्राई कर लिया है। इसमें एक कोफ्ता थोड़ा ज़्यादा डार्क हो गया है क्योंकि इसमें वो मैंने ऑयल में पहले डाल दिया था, तो इसीलिए आप धीरे धीरे सारे कोफ्ते को इस तरह से फ्राई करके और मैंने निकाल दिया है। अब हम करते हैं दूसरी तरफ सब्जी की तैयारी। इन कोफ्तों को आप ऐसे भी नाश्ते में खा सकते हैं और सब्जी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी ये सब्जी बनेगी। देखिए हल्के से मुझे कच्चे लग रहे हैं तो मैं एक मिनट के लिए फिर इन्हें फ्राई कर लेती हूँ। अब देखिए फ्राई हो गए हमारे कोफ्ते, इन्हें निकाल लेते हैं प्लेट में और दूसरी तरफ करते हैं हम सब्जी की तैयारी। एक मिक्सी का जार लिया है, मिक्सी के जार में बड़े साइज के कटे हुए दो प्याज और बड़े साइज की कटी हुई दो हरी मिर्च और बड़े साइज के कटे हुए दो टमाटर और आठ से दस काजू, आठ से दस लहसुन की कलियां, एक अदरक का टुकड़ा, इन सबको हमें पीस के और इनकी ग्रेवी बना लेनी है। अब ग्रेवी को रख देते हैं साइड में और दूसरी तरफ गैस पे रखी है कढ़ाई। कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का ऑयल डाल दिया है। ध्यान रहे ये सब्जी अगर आप सरसों के ऑयल में बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। ऑयल गर्म होने के बाद में इसमें दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी, एक हरी इलायची, एक लौंग और एक चम्मच जीरा, एक चम्मच राई, इन सबको डाल के चटकने के बाद में जो हमने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च की ग्रेवी बनाई थी वो डाल देनी है और ग्रेवी को हमें अच्छे से पका लेना है। तीन से चार मिनट तक ग्रेवी को तब तक पकाना है जब तक ग्रेवी से ऑयल अलग ना होने लग जाए।
ध्यान रहे, ग्रेवी अगर आप कच्ची रख देंगे तो सब्ज़ी टेस्टी नहीं बनेगी। तो ग्रेवी को आपको अच्छे से टाइम देके वो तीन से चार मिनट तक पका लेना है चलाते हुए। हाई फ्लेम पे पकाते हैं तो आपको इसे लगातार चलाते रहना है ताकि ये जले ना। ग्रेवी पकने के बाद में इसमें ऐड करते हैं सूखे मसाले, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया और दो चम्मच मलाई दूध की। दूध की मलाई ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है, इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। अब इन सूखे मसाले को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स करते हुए हमें फिर से दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से पका लेना है। अगर आपके पास दूध की मलाई नहीं है तो आप इसकी जगह दही की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। अब मलाई के साथ सूखे मसालों को भी हमें अच्छे से फिर से तब तक पकाना है जब से फिर से इसमें ऑयल अलग ना होने लग जाए। देखिए इसी तरह मसाले अच्छे से पकने के बाद में इसमें मैंने एक गिलास के करीब पानी ऐड किया है। अगर आप सूखी सब्ज़ी बनाएं तो पानी कम ऐड करें, लेकिन मैं ग्रेवी वाली बना रही हूँ तो मैंने इसमें एक गिलास के करीब पानी ऐड किया है। पानी में फिर से इसमें उबाल आने देते हैं ग्रेवी में। और ग्रेवी में उबाल आने के बाद में इसमें जो हमने गोभी के कोफ्ते बना के रखे थे वो डाल देने हैं और अच्छे से मिक्स करके और इसे ढक्कन लगा के फिर दो मिनट के लिए हमें इसे पका लेना है ताकि ग्रेवी कोफ्ते के अंदर तक चली जाए और सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बने। देखिए ढक्कन लगा के दो मिनट तक हमने पका लिया है। और पकने के बाद में अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ और अच्छे से मिक्स करके हरे धनिए को, और तैयार है हमारी ये gobhi kofta curry, बहुत ही टेस्टी चटपटी सब्जी। अगर आप इस तरह से gobhi kofta curry बना के खिलाएंगे तो सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे, उंगलियां तो क्या प्लेट ही चाटते रह जाएंगे। इतनी टेस्टी ये gobhi kofta curry बनके तैयार है। आप ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। ऊपर से मैंने थोड़ा हरा धनिया और क्रीम ऐड की है, क्रीम आप स्किप कर सकते हैं। और तैयार है हमारी ये गोभी कोफ्ते की बहुत ही स्पेशल और टेस्टी सब्जी। इसके सामने रेस्टोरेंट की सारी सब्जियां फेल है। इतनी टेस्टी ये जितनी दिखने में अच्छी लग रही है उससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। इसे आप पूरी पराठा या रोटी चावल के साथ खा सकते हैं। मैंने बनाए हैं इसके साथ चावल और रोटी। आप पराठे, रोटी, चावल, पूरी किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है, बड़े तो क्या बच्चे भी चाट चाट के खाएंगे। इतनी टेस्टी ये gobhi kofta curry ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। देखिए है ना बहुत ही आसान रेसिपी। अगर आप इस तरह से आपके भी घर में गोभी किसी को पसंद नहीं है तो इस तरह से आप गोभी करी बना के खिलाइए, सबको बहुत ही पसंद आएगी।
देखिए, रेस्टोरेंट की सब्जियों को भी टक्कर देने वाली हमारी ये gobhi kofta curry बनके है तैयार। आप ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके फिर से बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए तैयार हमारी ये टेस्टी चटपटी आसान नॉर्मल घर के रखे मसालों से बनके तैयार ये gobhi kofta curry. आप किसी भी टाइम इसे झटपट 10 से 15 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।